हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी लोग? Welcome back. ये है Act 7.2.3 का एपिसोड दूसरे अकाउंट से। यहाँ पे हमारी जो बॉस फाइट होने वाली है वो पुनिशर के साथ होने वाली है। लोकल नोट्स क्या है, टीम ये मैं लेने वाला हूँ। लोकल नोट्स क्या है वो भी आप लोगों को बता देता हूँ, बॉस के नोट्स क्या है वो भी आप लोगों को बता देता हूँ। बहुत ईजी पाथ ले रहा हूँ मैं इस वाले क्वेस्ट में। तबीयत थोड़ी डाउन है तो शायद आपको आवाज़ थोड़ी डिफिकल्ट मतलब अलग लग रही होगी। जो पाथ लेने वाला हूँ है सुपीरियर Iron Man वाला, जिसमें कि हमें जैसे ही हमारा स्पेशल टू बनेगा इमीडिएटली छोड़ना है, वरना हमारा पावर ड्रेन हो जाएगा जीरो पे। अटैकर डिफेंडर के स्पेशल अटैक अनब्लॉकेबल होंगे। पनिशर पे जो लगे हुए हैं यहाँ पे क्या है कि जब भी हम इसे मारेंगे इसे चार्जेस मिलेंगे, और अगर इसके चार्जेस रहते रहते हमने स्पेशल छोड़ दिया अपना तो इसे डायरेक्ट डैमेज मिलेगा। अगर इसने स्पेशल छोड़ दिया तो इसे पावर गेन वापस हो जाएगा। तो ये ये चीज़ हमें ध्यान में रखनी है, बाकी और कोई दिक्कत की बात नहीं है। दूसरी बात यह है कि डिफेंडर पे जो एक और नोड लगा है वो है उसका जो स्पेशल अटैक रहेगा डिफेंडर का वो 50% ज़्यादा डैमेज प्रोवाइड करेगा। जैसे सुपीरियर Iron Man है, इसका स्पेशल वन ज़्यादा एक डेढ़ सौ परसेंट डैमेज करेगा अगर पड़ जाता है। स्पेशल अटैक सारे अनब्लॉकेबल रहेंगे, हमें स्पेशल अटैक डेक्स करना आना चाहिए, बाकी और कोई दिक्कत की बात नहीं है। जैसे ही हमारा स्पेशल टू बनेगा हम वैसे ही स्पेशल टू छोड़ने का ट्राई करना है। बॉस पे एक नोड लगा है जिसमें कि क्या है कि पावर स्ट्रगल, जब भी उसका पावर गेन वन होगा तो ही हमें पावर गेन होगा। जैसे ही वो स्पेशल यूज़ करेगा वैसे ही हमारा पावर ड्रेन हो जाएगा। तो उसके स्पेशल यूज़ करने से पहले हमें अपना स्पेशल यूज़ करना होगा, और जैसे ही हम अपना उसके स्पेशल यूज़ करने से पहले अपना स्पेशल यूज़ करेंगे, जो भी चार्ज उसके ऊपर होंगे वो सारे हट के उसे डायरेक्ट डैमेज मिलेगा। तो हमें ये ध्यान में रखना होगा। बाकी पनिशर को मारना इजी है, बस उसके जो अटैक्स होते हैं वो हमें ब्लॉक करने पड़ेंगे। यहाँ पे स्पेशल टू पे जाने का ट्राई किया, स्पेशल वन ही मारना चाहता था मैं, लेकिन स्पेशल वन पड़ गया इसका सामने वाले का। ठीक है, हमने स्पेशल टू बहुत इजीली डेक्स किया। वैसे मैं ट्राई कर रहा हूँ कि इंटरसेप्ट करूँ लाइट अटैक से, लेकिन ये बंदा मान नहीं रहा है। कोई दिक्कत की बात नहीं है, हमने यहाँ पे स्पेशल टू फेंक दिया अगेन। एंड let's see, देखते हैं यहाँ पे अभी क्या होता है। मैं कोशिश कर रहा हूँ कि इसे स्पेशल टू पे ही पुश किया जाए, क्योंकि स्पेशल टू डेक्स करना बहुत ईजी है। स्पेशल वन में थोड़ा टाइमिंग का खेल है बाकी और कोई दिक्कत नहीं है। टाइमिंग अगर सही बैठेगी स्पेशल वन भी डेक्स करना ईजी है, इतना भी मुश्किल नहीं है, लेकिन टाइमिंग के साथ करना पड़ेगा, वरना आपको लास्ट हिट उसकी रिसीव होगी ही होगी। यहाँ पे मैं अगेन स्पेशल टू पे पहुँच चुका हूँ, स्पेशल इंटरसेप्ट किया मैंने यहाँ पे, अगेन मैंने स्पेशल टू फेंक दिया। यहाँ पे फाइव स्टार रैंक फाइव का है हमारे पास में ए बी एस मैन अपना। एंड let's see क्या करता है यहाँ पे। स्पेशल टू अगेन मैंने डेक्स कर दिया, मेरा रैलिक रेडी हो चुका है। मैं ट्राई कर रहा हूँ इंटरसेप्ट हो, लेकिन बंदा सामने वाला इंटरेस्ट एग्रेसिव बनता नहीं है यार, पता नहीं क्या चक्कर है यार इसका। ओ मेरे को लगा था एक और मार लेता हूँ, एस्केप कर लेता हूँ, लेकिन नहीं हुआ, उसने स्पेशल छोड़ दिया अपना।
ओके, जल्दी से इसे नपेट लपेटते हैं और जल्दी से जल्दी आगे बढ़ने का ट्राई करते हैं। वैसे मैं इंटरसेप्ट करने का ट्राई कर रहा हूँ, लेकिन ये ज़्यादा एग्रेसिव नहीं हो रहा है, पता नहीं क्यों ऐसा। लेकिन कोई बात नहीं, हम जल्दी से जल्दी यहाँ पे ट्राई कर रहे हैं। जैसे ही मैं स्पेशल टू पे पहुंचूँगा, देखो स्पेशल टू हम बहुत जल्दी, स्पेशल वन से लेके स्पेशल टू हम बहुत जल्दी पहुँच जाते हैं, क्योंकि एक नोड लगा है जिसकी वजह से हम स्पेशल टू बहुत जल्दी पहुँचते हैं। लेकिन हमें स्पेशल टू इमीडिएटली छोड़ना है जैसे ही हमारा स्पेशल टू बन जाता है। तो अगर स्पेशल टू से थोड़ा सा ज़्यादा भी पावर हमने गेन किया, पूरा पावर ड्रेन हो जाएगा, ज़ीरो पे आ जाएंगे हम। तो हमें इसी की ट्राई करनी है यहाँ पे स्पेशल, और ये फाइट हमने इजीली ख़त्म कर दी है। चलते हैं नेक्स्ट फाइट पे। ओके तो गाइज ये फाइट है यहाँ पे डॉक्टर ऑक्टोपस के साथ में। अब देखो यार हरकुलीज है तो फाइट जो है वो बहुत जल्दी खत्म हो जाएगी। तो गाइज यहाँ पे क्या है कि अगर किसी को कोई भी कंप्लीशन करवाना है, यहाँ पे इवेंट क्वेस्ट का, साइड क्वेस्ट का, यहाँ पे एबिस करवाना है, ईओपी करवाना है, गॉनलेट करवाना है, act six, act seven, act eight, कोई भी कंप्लीशन करवाना है, आप लोग मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हो। कॉन्टैक्ट डिटेल मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इंस्टा आईडी भी दे रखी है अपनी, और मैंने यहाँ पे अपना ईमेल आईडी भी दे रखा है, जिसको भी कांटेक्ट करना है, कोई भी कंप्लीशन करवा, आप मेरे को कांटेक्ट कर सकते हो। हम किसी का भी कंप्ली-, मैं किसी का भी कंप्लीशन करवा दूंगा। बैटल फील्ड, हाँ बैटल ग्राउंड में अगर किसी को पुश करना है, कोई टायर तक पुश करना है, मैं करवा दूंगा वो भी। एंड एक और चीज़ है कि वॉर नहीं खेलूंगा, क्योंकि अगर वॉर मैंने खेल दिया भाई, उससे क्या होगा कि आपका ही आईडी बैन होगा, मेरा कुछ नहीं जाएगा। कंप्लीट तो मैं वॉर भी करवा दूंगा, लेकिन बैन आपका होगा, फिर मेरे को कोई जिम्मा नहीं है उसका। अलायंस क्वेस्ट करवाना है वो करवा दूंगा, इनकर्शन करवाना है वो करवा दूंगा। इसी के साथ हमने बहुत जल्दी ये फाइट खत्म कर दी। चलते हैं नेक्स्ट फाइट पे, जो कि है यहाँ पे हैवॉक के साथ में। हैवॉक के लिए मैं यहाँ पे इनफेमस Iron Man लेके आया हूँ, क्योंकि इनफेमस Iron Man को एक परमानेंट आर्मर बफ रहता है। आर्मर बफ रहेगा तो हैवॉक हमारा कुछ भी बिगाड़ नहीं सकता है। यहाँ पे हमें ज़्यादा से ज़्यादा स्पेशल टू थ्रो करने हैं ताकि हम ज़्यादा से ज़्यादा डैमेज दें और जल्दी से जल्दी ये फाइट को कंप्लीट करें। Let's try, हम यहाँ पे ट्राई कर रहे हैं कि जल्दी से जल्दी ये फाइट खत्म करो। और हाँ, फिर से बता रहा हूँ कि भाई किसी को कोई भी कंप्लीशन करवाना हो मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हो। कॉन्टैक्ट डिटेल मैंने दे रखा है यहाँ पे। एंड ओके, मेरे को लगता है यार इस, इस फाइट में ना थोड़ा टाइम लगेगा, क्योंकि यार मेरा इनफेमस जो है वो रैंक टू का ही है सेकंड अकाउंट में, हमने इसको पुश नहीं किया है, ज़्यादा से ज़्यादा रैंक थ्री पे भी पुश नहीं किया है, मैंने इसको अभी रैंक टू पे ही रखा हुआ है। अब देखो यहाँ पे मेरा स्पेशल टू बहुत जल्दी बन जाएगा, तो इसका मतलब यह है कि मुझे स्पेशल टू बहुत जल्दी छोड़ना होगा। I think मैं एक हैवी भी मारूंगा, मेरे ख्याल हो जाएगा। ओके, ये दिया मैंने special two and nice damage. चलो ठीक है, ठीक ठाक डैमेज है, इतना भी डैमेज नहीं प्रोवाइड हुआ यहाँ पे, क्योंकि सामने वाले का पावर गेन था ही नहीं। सामने इनफेमस का स्पेशल टू तभी छोड़ो जब सामने वाला स्पेशल थ्री के करीब हो या स्पेशल थ्री पे पहुंच गया हो, फिर उसके बाद में आपको मैक्सिमम डैमेज प्रोवाइड कर सकता है इनफेमस अपने स्पेशल टू पे। लेकिन यहाँ पे नोड की वजह से हमें चाहे जब भी उसका स्पेशल टू बने हमें अपना छोड़ना ही पड़ेगा, वरना पावर जीरो पे हो जाएंगे हम। वो नहीं चाहता हूँ मैं। यहाँ पे जल्दी से जल्दी ये फाइट करते हैं। एंड मैं यहाँ पे क्लास एडवांटेज के साथ आया हूँ, हर किसी फाइट के लिए मैं क्लास एडवांटेज लेके आया हूँ। बीच में एक फाइट है जिसके लिए क्लास एडवांटेज नहीं लाया हूँ, लेकिन कोई नहीं, हम उसको भी ईजिली लपेट लेंगे। फिलहाल हमने इसे थोड़ा बहुत मार दिया है, टाइम लग रहा है इस फाइट में, लेकिन हम क्योंकि हमारा इनफेमस are to पे है इसलिए हमें टाइम लग रहा है, लेकिन कोई नहीं, हम आराम से लपेट लेंगे इसे पूरे। मेरे को लगता है मैं हंड्रेड परसेंट पे ही ख़त्म कर सकता हूँ ये फाइट को, क्योंकि वो प्लाज्मा भी डेटोनेट करेगा will power की मदद से। हम वो भी कर जाएँगे रीजन भी कर जाएँगे तो मुझे लगता नहीं है मेरी हेल्थ डाउन होगी, लेकिन फिर भी हमें ध्यान रखना है कि इसके स्पेशल जो है वो अनब्लॉकेबल है। स्पेशल ना पड़े तो ही बेहतर रहेगा। स्पेशल वन मैं कोशिश करता हूँ बार बार इसको स्पेशल टू के पुश करने की, लेकिन ये बंदा मानता नहीं है, लेकिन कोई नहीं। कोई दिक्कत नहीं। ओके मेरा पावर ड्रेन यहाँ ज़ीरो हो गया जिसकी वजह से मैं स्पेशल टू नहीं छोड़ पाया, क्योंकि हमारा स्पेशल स्पेशल टू हमारा पावर पावर के स्पेशल टू से ज़्यादा पावर बन गया था, इसकी वजह से हम पावर ज़ीरो पे आ गए। बाकी तो देखते हैं अभी, फ़िलहाल तो हम स्पेशल वन पे भी नहीं पहुँचे हैं। स्पेशल वन से लेके स्पेशल टू तक बहुत जल्दी पावर बनेगा आपका। ये देखो स्पेशल वन से लेके स्पेशल टू तक हमें बहुत जल्दी पावर मिलेगा। समझ लो आप एक टाइप के एनर्जाइज हो गए हो तो आपको जल्दी से जल्दी स्पेशल टू भी छोड़ना होगा। 69 हिट्स मार दिए यार अभी तक और बंदा अभी तक डाउन नहीं हुआ है। ठीक है, कोई नहीं। ये दिया हमने again special two and nice damage अब थोड़ा सा ही बचा हुआ है, ये नाइन परसेंट बचा है तो हम यहाँ पे जल्दी से जल्दी लिप, लिपेटेंगे इसको। थोड़ा बहुत डैमेज इसने प्रोवाइड किया है मुझे यार, लेकिन कोई नहीं। I think ये फाइट ख़त्म हो चुकी है। ओके ये फाइट हो चुकी है ख़त्म। हमने हमने 90 समथिंग पे फाइट ख़त्म की है। जल्दी से नेक्स्ट फाइट पे चलते हैं। ओके तो गाइस ये फाइट है यहाँ पे टेरेक्स के साथ में एंड जल्दी से जल्दी ये फाइट अरे नहीं यार, कोशिश तो मेरी ये थी कि मैं इंटरसेप्ट करूँ बार बार क्योंकि सामने वाला भी एग्रेसिव खेलता है। आ, तो लेकिन यार पिट गया मैं। लेकिन कोई दिक्कत नहीं है, हम कोशिश करेंगे फिर से इसे मारने की। या अरे मैं पावर ड्रेन ज़ीरो हो गया यार शिट मैन ओके नाइस कोई बात नहीं, हमने इसको थोड़ा बहुत थोड़ा सा डैमेज प्रोवाइड किया। अगर स्पेशल टू पड़ जाता ना भाई, बहुत तगड़ा डैमेज मिलता, क्योंकि बहुत बार इंटरसेप्ट कर चुका था मैं बंदे को यार। शिट यार, कोई नहीं। मैंने यहाँ पे एक हैवी थ्रो कर दिया है मेरा, अरे नहीं यार। ओके कोई बात नहीं, दूसरे चैंपियन लेके आते हैं। अब मैं हरकुलीज लेके आया हूँ। देखो यार हरकुलीज से मैं फाइट बहुत जल्दी कंप्लीट कर दूँगा, बहुत आराम से कंप्लीट कर दूँगा। एक बार रोटेशन अगर हो जाए ना स्पेशल वन स्पेशल टू का तो भाई सामने वाला टिकता नहीं है उसके सामने। अबे यार मेरे को मार कैसे पड़ रही है भाई? ये क्या चक्कर है? ये दिया हमने स्पेशल इंटरसेप्ट स्पेशल टू का। एंड फ़िलहाल हमने इसे थोड़ा बहुत डैमेज प्रोवाइड देखो स्पेशल वन का रोटेशन नहीं आया, जिसकी वजह से येलो नंबर्स नहीं आए प्रिसिशन हमें डैमेज नहीं मिला है, लेकिन कोई नहीं क्रिटिकल डैमेज क्रिटिकल डैमेज अब मिलेगा सॉरी यार। क्रिटिकल डैमेज अब मिलेगा हमें, ये मिल गया हमें प्रिसिशन मिल गया है, जिसकी वजह से क्रिटिकल डैमेज भी प्रोवाइड हो रहा है। अब थोड़ा बहुत डैमेज जो है वो इंक्रीज होना शुरू हो जाएगा। मतलब देख देख रहे हो आप डैमेज देख रहे हो? स्पेशल टू पे मैंने पुश कर दिया वैसे बंदे को यार, मैंने इसको इन्फिरेट भी कर रखा है। ओके ये स्पेशल टू इसने पुश कर दिया, बहुत बढ़िया। एंड uh, मैं वेट कर रहा हूँ इसका पावर ड्रेन ज़ीरो पे हो ताकि रॉक फ़ील्ड की मदद से ये हमें डैमेज ना प्रोवाइड कर सके, लेकिन देखते हैं कब तक मैं बचूँगा। ये मेरा स्पेशल टू हो चुका है रेडी लेकिन अरे यार ज़ीरो पे भी पहुँच गया पावर गेन ज़ीरो हो गया वापस से। लेकिन कोई नहीं, हम स्पेशल वन एक और मार सकते हैं तो काफ़ी अच्छा डैमेज हम प्रोवाइड कर लेंगे इसको वैसे भी। ओके मेरा रैलिक रेडी है। ओके ये छोड़ा मैंने रैलिक एंड ये दिया मैंने यहाँ पे अगेन इन्फ्यूरेट इसको, ये दिया मैंने एक हैवी अगेन एंड ओके मेरा स्पेशल टू अरे नहीं यार, फिर ज़ीरो पे कर दिया मैंने। मुझे हिट नहीं मारना चाहिए था, मेरे को छोड़ देना चाहिए था यार। मैं सोच रहा था स्पेशल इंटरसेप्ट करूँगा, एक हिट मारने के बाद स्पेशल इंटरसेप्ट उसको एग्रेसिव करूँगा, मेरे पास आएगा स्पेशल इंटरसेप्ट फेंकूँगा, लेकिन ज़ीरो पे ही हो गया। लालच के चक्करों में हम ज़ीरो पे ही पहुँच गए। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं नहीं है, यहाँ पे हमने ये फाइट वैसे भी ख़त्म कर दी, थोड़ा टाइम लग गया लेकिन कोई नहीं, नेक्स्ट फाइट पे चलते हैं। ओके तो गाइज ये फाइट है यहाँ पे सेंटिनल के साथ में एंड सेंटिनल को मारना बहुत ज़्यादा इजी है। अगर आपके पास इंटरनेट इम्यून चैंपियन नहीं है तो इसको स्पेशल टू पे पुश मत करो, क्योंकि स्पेशल टू हंड्रेड एनालिसिस के बाद में ये आपको ब्लॉक पे भी इंटरनेट डैमेज दे सकता है। आपको या तो डेक्स करना आना चाहिए या तो इंटरनेट इम्यून ले आओ, बाकी कोई दिक्कत की बात ही नहीं है। यहाँ पे आराम से आप इसको पेल सकते हो, आराम से इसको मार सकते हो। एंड हरकुलिस से तो बहुत ज़्यादा ईजी हो जाएगा। एंड हाँ, एक और चीज़ मैं आपको बताना चाहता, मैं भूल गया यार मैं क्या बोलना चाहता था। बाकी कोई नहीं, हम अभी लुत्फ लुत्फ उठाते हैं हरकुलिस बाई का एंड जल्दी से जल्दी इसे मारने का ट्राई करते हैं। फिलहाल तो मैं यहाँ पे देखो लगभग हाँ एक और चीज़ थी ये कि हंड्रेड एनालिसिस होने के बाद में इसका जो पावर स्पेंट है, जैसे आप ये स्पेशल वन यूज़ करेगा फिफ्टी परसेंट पावर स्पेंट होता है इसका, फिफ्टी परसेंट होता ही नहीं है। तो मतलब पावर गेन भी बहुत, मतलब इसका पावर बचेगा। ये स्पेशल भी यूज़ करेगा, back to back specials use कर सकता है ये। तो ये खासियत है इसकी हंड्रेड एनालिसिस होने के बाद में। बाकी हंड्रेड एनालिसिस चाहे हो ना हो, वॉइड मेरे ख्याल से बहुत अच्छा काउंटर है इसका। वैसे हरकुलिस भी बहुत ईजी काउंटर है इसका, आ, लेकिन अगर आपके पास आपको डेक्स करना नहीं आता है तो आप वॉइड लेके आओ, क्योंकि वॉइड से बेहतर काउंटर मेरे को लगता नहीं है कोई और होगा इसका, क्योंकि वॉइड जो है वो इंटरनेट इम्यून भी है एंड डैमेज ओवर टाइम तो प्रोवाइड करोगे ही करोगे आप। बाकी इसे मेरे को यार गलती से मेरे को इसका स्पेशल टू डायरेक्ट पड़ गया भाई, कोई बात नहीं, नेक्स्ट फाइट पे चलते हैं। ओके, तो फाइट है यहाँ पे स्ट्रे आ, आ, ये नैमोर के साथ में same local nodes and local nodes क्या है फिर से आपको बता देता हूँ। आपका स्पेशल टू बहुत जल्दी बनेगा, तो जैसे ही आपका स्पेशल टू बनेगा आप छोड़ दो, वरना आपका पावर ड्रेन जीरो पे हो जाएगा। जो स्पेशल्स होंगे वो अनब्लॉकेबल होंगे यहाँ पे, इस वाले पाथ पे स्पेशल सारे अनब्लॉकेबल होंगे हर किसी डिफेंडर के, बॉस को छोड़ के, और 50% ज़्यादा डैमेज प्रोवाइड करेंगे डिफेंडर के स्पेशल अटैक्स। तो ये लोकल नोड्स है पूरे पाथ में। बॉस पे क्या, बॉस पे क्या लोकल नोड है कि जब भी उसका पावर गेन होगा तो हमारा पावर गेन होगा, वरना हमारा पावर गेन नहीं होगा। एंड जब भी हम उसको बेसिक हिट मारेंगे उसे एक चार्ज मिलेगा जिसे हम सर्ज चार्ज बोलेंगे। जब भी उसके चार्ज बढ़ते जाएंगे, अगर वो चार्ज रहते रहते हमने अपना स्पेशल उस पर मार दिया तो उसे डायरेक्ट डैमेज मिलेगा। अगर चार्ज रहते रहते उसने स्पेशल मार दिया तो क्या होगा कि हर एक चार्ज पे 10% पावर बार उसका बनेगा। तो ये आपको ध्यान में रखना होगा। तो इसलिए कोशिश करो जब भी उस पर चार्ज हो अपना स्पेशल जल्दी से जल्दी छोड़ो, क्योंकि फिर देर ना हो जाए भाई, क्योंकि वो बैक टू बैक स्पेशल्स आपको थ्रो कर सकता है। जैसे कि 10 चार्ज अगर हुए उसके तो 100% पावर गेन उसका रहेगा ही रहेगा जब भी वो स्पेशल यूज़ करेगा। तो ये ध्यान में रखना। बाकी हमने इसको स्पेशल ओके इसके चार्जेस फुलफिल हो चुके हैं, हम यहाँ पे अपना स्पेशल टू छोड़ रहे हैं एंड डैमेज प्रोवाइड हो चुका है, nice. And okay I think मरने वाला है भाई बंदा। अरे यार जाते जाते भी मारना था मेरे को। ओके कोई दिक्कत की बात ही नहीं है यहाँ पे, चलो। ये, अरे मर जा भाई, मेरे को लगा था मर जाएगा। पाँच परसेंट आएगा, ठीक है, कोई बात नहीं, यहाँ पे हमने स्पेशल टू छोड़ दिया एंड ये फाइट हो चुकी है ओवर। जल्दी से चलते हैं नेक्स्ट फाइट पे। ओके तो गाइज ये है फाइट 7.2.3 के बॉस के साथ, पनिशर के साथ में। यहाँ पे मैं टीम चेंज करके लाया हूँ, कैप्टन अमेरिका की जगह मैं यहाँ पे मैग्नेटो को लाया हूँ, क्योंकि ये मैग्नेटो, ये मेटल चैंप है तो इसलिए मैग्नेटो को लेके आया हूँ मैं। बाकी आपको पावर, जो लोकल नोड्स हैं वो मैंने आप लोगों को फिर से एक बार रिपीट करवा दिए थे लास्ट वाली फाइट में। एंड आप लोगों अगर समझ नहीं पा रहे हो तो पॉज करके आराम से देख लो, यहाँ पे स्लो कर सकते हो वीडियो को। बाकी मेरे को पैरी हैवी पैरी हैवी करना है, जल्दी से जल्दी यहाँ पे स्पेशल थ्री पे पहुँचना है। स्पेशल थ्री पे जैसे ही पहुँच जाऊँगा, अरे नहीं यार, मेरा प्लान तो स्पेशल थ्री पे जाने का था, लेकिन मेरे को लगता नहीं मैं स्पेशल थ्री पे पहुँच पाऊँगा, क्योंकि ये बंदा जाने ही नहीं देगा। ओके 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 यार, यही तो बोल रहा था मैं। ओके प्लान मेरा बहुत सही था यार, कि मतलब स्पेशल मैं भूल गया यार, पावर स्ट्रगल लगा हुआ है यहाँ पे। प्लान मेरा बहुत सही था, मैं स्पेशल थ्री पे जाता और एक ही स्पेशल थ्री में इसका काम तमाम कर देता मैं। बट यार ये मेरे को स्पेशल थ्री पे पहुंचने नहीं देगा, क्योंकि इसका मतलब यह है कि अगर हमें स्पेशल थ्री पे जाना है, इसको स्पेशल थ्री तक रोक के रखना है, और वो तो मुश्किल होगा यार, वो तो मुश्किल होगा ही होगा। बट एनीवे कोई नहीं, हमारे पास कितने thirty eight प्रोवर्स, थर्टी एट प्रोवर्स पे मैंने स्पेशल फेंका है अपना, ज़्यादा डैमेज तो प्रोवाइड नहीं कर पाया। मुझे लगता है यार मेरे को क्विट कर लेना चाहिए फाइट को और कोई दूसरा चैंपियन लेके आना चाहिए, क्योंकि वो ज़्यादा डैमेज, जैसे हरकुलीज है, हरकुलीज बहुत ईजिली स्पेशल वन से भी मार सकता हूँ मैं हरकुलीज के। बाकी थोड़ा सा खेल के देखता हूँ मैं क्या होता है। मेरे को लगता है मुझे क्विट कर देना चाहिए यार, क्योंकि ज़्यादा डैमेज नहीं होगा और टाइम लगेगा इस फाइट को बहुत ज़्यादा, तो मैं चाहता नहीं आप लोगों का भी टाइम वेस्ट हो, जिसकी वजह से वीडियो लंबी हो जाए। चल क्विट कर देते हैं यार, कोई बात नहीं। ओके तो भाई यहाँ पे हरकुलीस भाई आ चुका है, थोड़ा बहुत मैंने इसको हील किया, दो चार हीलिंग बॉल्स डाली एंड जल्दी से जल्दी अब फाइट यहाँ पे खत्म हो जाएगी, क्योंकि हम स्पेशल वन थ्रो कर करके भी यहाँ पे आराम से पनिशर को मार देंगे हरकुलीस की मदद से। बाकी यहाँ पे मैंने ब्लॉक होल्ड करके रखा था, स्पेशल इंटरसेप्ट फेंक दिया एंड डैमेज प्रोवाइड हो चुका है। अभी ये बंदा पहुँच चुका है 65, 60, 60 परसेंट पे पहुँच चुका है। देखो इसको जो है यहाँ पे पांच चार्ज मिल चुके हैं। अब जैसे ही मैं अपना, अरे यार इस बंदे को मैंने इन्फिरेट किया, इसने स्पेशल छोड़ दिया। ओके अरे यार देखो मैंने बोल रहा था ना, ब्लैक टू बैक अपने स्पेशल छोड़ सकता है, तो कोशिश करो जैसे ही अपना स्पेशल बने उसका स्पेशल छोड़ दो अपना स्पेशल। कितने नाइन चार्जेस पे देखो मैंने यहाँ पे स्पेशल छोड़ की, छोड़ा, जिससे कि देखो इसकी जब भी देखो चार्ज है ना इस पे, मैंने अपने स्पेशल छोड़ दिया है यहाँ पे। अब क्या दिक्कत है यहाँ पे देखो, जैसे ही मैंने अपना स्पेशल छोड़ा इसे डैमेज मिलना शुरू हो गया। एंड ओ मेरी, अरे यार इस बंदे ने मेरे को, अच्छी बात है मेरे पास रेलिक था इसमें, अच्छी बात है भाई। मेरा स्पेशल रेडी हो चुका है यहाँ पे, अगेन फाइव चार्जेस है हमारे पास एंड ये दिया मैंने अगेन, यहाँ पे बर्स्ट डैमेज मिला है इसे एंड एटीन परसेंट पे है अभी ये।
ओके ए, अरे नहीं! ओ मैन पड़ गया होता ना भाई, ख़त्म हो गया था ये इंसान। शेट यार। ओ, बच गया बच गया बच गया। ओ, नहीं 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 इंटरसेप्ट कर गया यार, बंदा इंटरसेप्ट कर गया। ओके तो निक फ्यूरी आ चुका है। निक फ्यूरी रैंक टू पे है हमारे पास एंड मैंने अवेकन कर लिया है इस निक फ्यूरी बाई को अपने। एंड जल्दी से जल्दी यहाँ पे ये फाइट को ख़त्म करते हैं। बस तीन तीन, दो परसेंट रह गया ये दो परसेंट रह गया बस। मेरे को लगता है मैं स्पेशल अगर छोड़ भी दूँगा ना, मर जाएगा ये। मर गया यार, आराम से मर गया। बाकी हरकुली से भी मर जाता, अगर मेरे को इंटरसेप्ट नहीं ना करता लिटरली मैं इसको मार देता यार। एनीवे 7.2.3 हमने बहुत इजीली कंप्लीट कर दिया, कोई भी यहाँ पर रिवाइव नहीं लगा, अच्छी बात यह है हमारी। एंड आई होप आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा, काफ़ी देर के बाद सेवन एक्ट सेवन का वीडियो डाला है मैंने, क्योंकि टाइम नहीं मिल रहा था यार। एंड चलो, जल्दी मिलता हूँ नई वीडियो में, अपना ख्याल रखो, तब तक के लिए good bye thank you for watching bye bye.